हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। आज इस वीडियो में मैं आपको hcg injection के बारे में बताने वाली हूं। hcg injection को लगवाने के कितने दिन के बाद ओव्यूलेशन होता है, कितने दिन के बाद प्रेगनेंसी होती है, कौन सी ऐसी कंडीशंस होती हैं जिनमें कि आपको hcg injection नहीं लगवाना चाहिए, कौन से ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं H C H C G injection लगवाने के बाद जो कि सीरियस होते हैं और जिनके लिए आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें आज इस वीडियो में आप जानेंगे hcg injection के बारे में। आ, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। hcg यानी ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन, इस हार्मोन का यूज़ जो होता है वो इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट में भी होता है और जनरली अगर ओव्यूलेशन नहीं हो रहा है जिन लेडीज़ का, वहाँ पे डॉक्टर्स इसे ओव्यूलेशन इंड्यूस करने के लिए भी यूज़ करते हैं। जनरली 5000 टू 10000 इंटरनेशनल यूनिट्स की डोजेज होती है, ये तो आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आपको कितना डोजेज वहाँ पे रिक्वायर्ड है। अब बात कर लेते हैं टाइमिंग की, यानी कि आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल के कौन से टाइम में ये इंजेक्शन आपको दिया जाता है। तो देखिए इसके लिए क्या होता है कि डॉक्टर्स जनरली आपकी फॉलिकुलर स्टडी करते हैं। एग जो होता है फीमेल की बॉडी में बहुत ही छोटा होता है, उसे ऐसे नॉर्मल आंखों से नहीं देख सकते हैं, लेकिन एग जिन जिस थैली के अंदर होता है जिसमें कि फ्लूइड पानी तरल पदार्थ भरा हुआ होता है, उस थैली को फॉलिकल कहा जाता है। तो हर मेंस्ट्रुअल साइकिल जब स्टार्ट होती है, यानी कि आपका पीरियड जब खत्म हो जाता है, उसके बाद छोटे-छोटे फॉलिकल्स आपके जो ओवरी होती है उसमें डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं और धीरे-धीरे उनमें से एक या दो फॉलिकल जो है साइज में बढ़ने लग जाते हैं। करीब सातवें दिन तक उनको डोमिनेंट फॉलिकल कहा जाता है। तो ये आगे चल के यही फॉलिकल के रप्चर होकर एग रिलीज करने के चांसेस होते हैं। तो इस तरीके से फॉलिकुलर स्टडी के द्वारा जब डॉक्टर्स आपके फॉलिकल्स को ऑब्जर्व करेंगे और जब फॉलिकल का साइज करीब 18 मिलीमीटर के आसपास का हो जाता है, तब जनरली डॉक्टर्स आपको hcg का इंजेक्शन देते हैं ओव्यूलेशन को इंड्यूस करने के लिए। अब जब आपको ये इंजेक्शन लग जाता है, इसके करीब 36 टू 48 आवर्स तक का टाइम लग जाता है ओव्यूलेशन होने में। तो आपको इंटरकोर्स के लिए डॉक्टर्स बोलेंगे जनरली कि सेम नाइट से आप स्टार्ट कर दीजिए और उसके बाद नेक्स्ट 5 डेज तक एटलीस्ट रोज़ इंटरकोर्स करना है या फिर ऑल्टरनेट डेज पे एक दिन छोड़ के कर सकते हैं। इसके अलावा कई डॉक्टर्स की ये भी सलाह रहती है कि जब आपको hcg injection दिया जाने वाला है उसके करीब 5-6 दिन पहले से अगर आप रेगुलर इंटरकोर्स करते हैं तो भी आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस वहाँ पे काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि इसके बाद यानी कि hcg injection लगने के बाद प्रेगनेंसी कितने दिन के बाद होगी। तो देखिए ओव्यूलेशन होने में फोर्टी एट आवर्स तक का टाइम लग सकता है, यानी कि दो दिन तक का टाइम लग सकता है। तो ओव्यूलेशन जब आपका हो जाएगा तो फिर उसी दिन जो हेल्दी स्पर्म्स अवेलेबल होंगे वहाँ पे तो आपका फर्टिलाइजेशन भी हो जाएगा। अब इसके बाद मिनिमम सिक्स डेज का टाइम लगता है फर्टिलाइज्ड एग को आपकी फेलोपियन ट्यूब्स के थ्रू मूव करके आपके यूट्रस में जाके इम्प्लांट होने में मिनिमम सिक्स टू सेवन डेज तो लगेगा ही। तो आप इसको टू डेज ओव्यूलेशन के भी अगर हम काउंट कर लें और फिर सिक्स डेज, तो यानी कि सेवन टू एट डेज का टाइम उसके बाद लगेगा आपको प्रेग्नेंट होने में। और प्रेग्नेंट होते ही तुरंत प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव नहीं आ जाता है। प्रेगनेंसी टेस्ट करने का सही टाइमिंग क्या होता है उस पर मेरा ऑलरेडी वीडियो है, मैं आपको लिंक आई बटन में शेयर कर दूंगी। अब हम ऐसी कुछ कंडीशंस की बात कर लेते हैं जो कि अगर आपके साथ हैं तो आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना चाहिए। अगर वो hcg injection लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो मे बी आपकी कंडीशन के हिसाब से आपके कुछ टेस्ट्स में भी किए जाएंगे वहाँ पे, और उसके बाद ही डॉक्टर्स डिसाइड करते हैं कि आपके लिए क्या डोज देना ठीक रहेगा या फिर hcg injection आपकी कंडीशन में ठीक रहेगा कि नहीं रहेगा देना। तो वो जो पर्टिकुलर सिचुएशंस हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। थायराइड या एड्रीनल ग्लैंड का अगर डिसऑर्डर है, प्रीमेच्योर आपकी प्यूबर्टी हुई थी अगर, तब अगर ओवेरियन सिस्ट है, ब्रेस्ट्स में ट्यूमर है या और किसी टाइप का कैंसर है, एबनॉर्मल यूट्राइन ब्लीडिंग होती है जिसका कि कॉज अभी तक नहीं डायग्नोज हुआ है, heart disease, kidney disease, epilepsy, migraine या फिर एज्मा। अगर ये कुछ कंडीशंस आपके साथ हैं तो आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना है। अगर वो ये सोच रहे हैं कि आपका इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट में आपको hcg injection देने का सोच रहे हैं तो आप उन्हें ज़रूर इन्फॉर्म करिए कि इन पर्टिकुलर डिजीजेज में से कोई कंडीशन आपके साथ है कि नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स की, जो कि ऐसा नहीं है कि हर किसी में होंगे, लेकिन अगर बाय चांस आपके साथ ये पर्टिकुलर सिम्टम्स आ जाते हैं hcg injection के बाद तो आपको इमरजेंसी हेल्प लेने की वहाँ पे डॉक्टर से ज़रूरत पड़ जाती है। पहली चीज़ तो अगर आपके एलर्जिक रिएक्शन हो गया है इंजेक्शन लगाने के बाद तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करना चाहिए। इसके अलावा एक कंडीशन होती है जिसको कि ओवेरियन हाइपर स्टिमुलेशन सिंड्रोम कहा जाता है। तो ये एक सीरियस कंडीशन होती है और अगर hcg injection लगने के बाद आपके अंदर ये कुछ सिम्टम्स अपीयर होते हैं OHSS के, यानी कि ओवेरियन हाइपर स्टिमुलेशन सिंड्रोम के, तो आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिलना वहाँ पे ज़रूरी हो जाता है। हाथ पैरों में सूजन, बहुत तेज़ पेल्विक एरिया में पेन अगर उठने लग जाए, सांस लेने में दिक्कत हो जाए, डायरिया शुरू हो जाए या फिर जी मिचलाने लगे और वॉमिटिंग होने लग जाए, आपकी यूरिनेट करने की फ्रिक्वेंसी नॉर्मल फ्रिक्वेंसी से कम हो जाए, अगर ये कुछ सिम्टम्स आपके अंदर आ रहे हैं तो ये OHSS को इंडिकेट करते हैं, यानी कि ओवेरियन हाइपरस्टिमुलेशन सिंड्रोम को इंडिकेट करते हैं और उस कंडीशन में आपको तुरंत अपने डॉक्टर को वहाँ पे बताना है। इसके अलावा एक और कंडीशन होती है, अगर ब्लड क्लॉट फॉर्मेशन हो जाता है, अगर उसके सिम्टम्स दिखने लग जाते हैं तो भी आपको तुरंत अपने डॉक्टर को बताना है। ये क्या सिम्टम्स होते हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। आपके हाथ पैरों में पेन, रेडनेस, गर्माहट हो जाती है अगर और नमनेस हो जाती है, सुन्न हो जाते हैं हाथ, वहाँ पे टिंगलिंग झंझनाहट स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा चक्कर आने लगता है और बहुत तेज़ सर में दर्द उठने लग जाता है। अगर इस टाइप के सिम्टम्स आ रहे हैं तो ये ब्लड क्लॉट को इंडिकेट कर सकते हैं। उस कंडीशन में भी आपको तुरंत अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। तो इस तरीके से लास्ट में अगर हम समराइज़ करें तो hcg injection जो है वो इनफर्टाइल कपल्स के लिए काफ़ी यूज़फुल साबित हो सकता है। अगर ये जो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस मैंने बताए थे वो आपके साथ नहीं है तो ऑब्वियसली आपके डॉक्टर्स ही आपकी सिचुएशन देख के डिसाइड करते हैं कि आपको hcg injection की ज़रूरत है कि नहीं ओव्यूलेशन इंडक्शन के लिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब आपकी फॉलिकुलर स्टडी की जाती है और आपका जो फॉलिकल का साइज़ होता है करीब अठारह एम एम तक पहुँच जाता है, तब आपको hcg injection दिया जाता है। उसके छत्तीस से 48 आवर्स के बीच में आपका ओव्यूलेशन होता है जनरली। तो अगर हम बात कर लें कि प्रेगनेंसी कब होगी उसके बाद, तो अगर उस टाइम पे हेल्दी स्पर्म्स वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे तो उसके भी छः से सात दिन के बाद प्रेगनेंसी होती है। तो इस तरीके से सात आठ दिन के बाद जनरली HCG शॉट जब आपको लगेगा उसके बाद आपकी प्रेगनेंसी हो सकती है। इसके अलावा जो मैंने आपको साइड इफ़ेक्ट्स बताए आपको उनका ख्याल रखना है, क्योंकि जो सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स हैं वही मैंने आपको बताए हैं। अगर वो प्रेजेंट होते हैं तो आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना है। ऐसा नहीं है कि हर किसी में साइड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे, लेकिन हाँ आपको केयरफुल रहना है और प्रिकॉशंस जो लेना ज़रूरी होता है वो लेना चाहिए। तो होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल को सपोर्ट करने का एक और तरीका है, आप वो ब्लू ज्वाइन बटन प्रेस करके चैनल के मेंबर बन सकते हैं। गोल्ड मेंबरशिप बहुत एक्सपेंसिव नहीं है, खाली फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ उसका चार्ज होता है। तो आप इस तरीके से भी मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।